जगदीश मंदिर उदैपुर का सुन्दर प्राचीन एवं विख्यात मंदिर है आध्यात्मित्ता की शेत्र में तो इसका अपना एक विशेश इस्तान है ही साथ ही मेवार के इतिहास में भी इसका योगदान रहा है जगदीश मंदिर भारती आर्य इस्तापत्य कला का उतकरष्ट उधारण है यह मंदिर लगबग चार सो वर्ष पुराना है और इसका निर्मान महराणा जगज सिंग ने सोला सो इक्यावन में करवाया था यह मंदिर जगत के पालन करता भगवान विश्नु को समर्पित है भगवान विश्नु को जगदीश के नाम से भी जाना जाता है इसलिए इस मंदिर को जगदीश मंदिर के नाम से पुकारते हैं मंदिर के निर्मान से पूर भगवान जगनात की यह मूर्थी डूंगरपुर के पास कुनबा गाओं में एक पेड़ के नीचे खुदाई से प्राप्त हुई थी तब से लेकर मंदर के निर्मान कार्य की पूरा होने तक इस मूर्ती की पत्थर पर रखकर उसकी पूजा अराधना की गई थी वो पत्थर आज भी मंदर में मौजूद है 25 फिट उचे मंच पर 80 फिट उचे जगदीश मंदर की 32 सीडियों में प्रिवेश के मार्क के दोनों और खड़े पाशानी गजराज पर्यटकों और आगंतुकों का स्वागत करते हैं मंदर के प्रिवेश में भगवान विश्णु के वाहन करूड की प्रतिमा भी लगी है यहां गणेश जी, सूर्य देव और शिव के भी मंदर है मंदर के इस्तंबो पर जटल नकाशी की हुई है मंदर की उतकस्त शिल्पकारी एवं कलात्मक्ता दर्शनी है मंदर में दर्शन का समय प्राते काल चार बच के पंदरा मिनट से तोपेर एक बज़े तक एवं साय काल पाच बच कर पंदरा मिनट से रात्री आड बज़े तक का है पुदैपुर का जगदीश मंदर आम जन्द के साथ साथ पर्याटकों में भी आस्था का केंदर है हुदा हुदा पिता बचेट से बचाच कर दो